हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू शिवा लेर्निंग फोर मोर अपडेट्स लोग इंटो वेपसाइट www.shivalearning.in तो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं बात करूँगा नीट 2019 में जो chemistry का section होगा उसमें सबसे ज़्यादा weightage और chemistry, chemistry की syllabus में सबसे ज़्यादा weightage कि chapter किस topic से आने वाली हैं तो वाईस चलिए शुरू करते हैं शुरू करने पहले मेरी आप से request हैं जार आप हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करिया और साथी बेल आइकन भी प्रेस करतीजे रेगुलर अपडेट्स के लिए तो सुदेंट चलिए शुरू करते हैं there are always few topics in need which enjoy greater or more weightage in the examination than the others so you should begin with analyzing past few years question papers and make deductive reasoning of which topics do the maximum number of questions are taken so after much analysis it can be predicted that the maximum number of questions in chemistry will come from so guys कि आप सबसे पहले खुद एनलाइस कर सकते लास्ट यह कोक्शन पर और सेंपल पर से लेकर कि कौन से टॉपिक से ज्यादा वेटेश की कोक्शन आ रहे हैं फिर भी हमने कैमस्ट्री में जो तीन टाइप की कैमस्ट्री उसके अंदर हैं उसमें से कुछ सब कुछ टॉपिक ज्यादा वेटेश का है और इनकी ज्यादा वेटेश है तो इन सब इन टॉपिक्स की सबसे ज्यादा वेटेश है जो हमको देखने को मिली है इसके लावब कुछ और बात करते हैं बहुत इंपोर्टेंट बात बात बिसाइड़ इस इस अधर आप जिनकी ज्यादा वेटेश हो नहीं पड़े आप अमने इस पर एक वीडियो बनाएते हैं उसे देख सकते कोई भी टॉपिक अंटच नहीं रहना चाहिए और उससे खाली खाली अगर अगर आफ ज्यादा वेटेश वाले पड़ोगे तो आप उससे खाली टॉपि कर सकते हो अच्छे नहीं कर सकते this so if you really want to crack NEET study hard and revise even before time and again Also, regular practicing of MCQ and NEET sample papers are a must and without säga importance of making notes as an important step in the learning process Chemistry can be your best friend in achieving a high score in NEET 2019 so study hard and make it your secret weapon to rank high तो वाइस इस वीडियो में इतना ही मिलते नहीं वीडियो में ऐसी नहीं नहीं जानकारियों के साथ तब तक आप रेगुलर अपडेट्स के लिए हमारा चैनल शीवाल अगनी जरो सब्सक्राइब करें नमस्कार